हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे Ncert class eighth maths का चैप्टर 16 playing with numbers की एक्सरसाइज 16.1। क्वेश्चन है हमारे पास, find the value of the following and give reason for the step involved. First question दिया हुआ है three A plus two five, add करना है हमने इन दोनों नंबर्स को। यहाँ पे हमारे पास बी और यहाँ पे है टू। हमने क्या करना है, इसमें ए और बी की वैल्यू निकालनी है कि यहाँ पे ए और बी की जगह पे क्या आएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू हम क्या पुट कर सकते हैं, zero one two three four five six seven up to so on. इनमें से हम कोई भी वैल्यू यहाँ पे पुट करके देखेंगे। हमारे पास यहाँ पे क्या है फाइव और यहाँ पे क्या है टू। तो हम यहाँ पे क्या लिखें कि हमारे पास यहाँ पे टू आ जाए। अगर हम यहाँ पे जीरो लिखते हैं तो जीरो प्लस फाइव तो फाइव आता है, it mean zero हम पुट नहीं कर सकते। नेक्स्ट अगर हम वन पुट करते हैं तो फाइव प्लस वन सिक्स बनता है, मीन्स वन भी पुट नहीं करेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास two, five plus two seven, ये भी नहीं आएगा। Next three, five plus three eight, ये भी नहीं आएगा। नेक्स्ट फोर प्लस फाइव नाइन होता है, five plus five ten, ten की जीरो लगेगी यहाँ पे और वन कैरी आएगा। तो हमें क्या चाहिए, टू चाहिए। अगर हम सिक्स पुट करें, सिक्स प्लस फाइव इलेवन होता है। नेक्स्ट अगर हम ए की जगह पे सेवन लिखते हैं तो सेवन प्लस फाइव हमारे पास क्या होता है, ट्वेल्व। ट्वेल्व का टू यहाँ पे आएगा और वन क्या आ जाएगा हमारे पास कैरी। मीन्स हम ए की जगह पे सेवन पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास सेवन, यहाँ पे है five plus seven plus five twelve, one क्या आ जाएगा कैरी। यहाँ पे हमें टू दिया हुआ है, three plus one four, four plus two six, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सिक्स। मीन्स ए की वैल्यू आ गई हमारे पास सेवन और बी की वैल्यू आ गई हमारे पास सिक्स। नेक्स्ट है इसका second question, four A plus nine eight, यहाँ पे हमारे पास थ्री, यहाँ पे बी है और यहाँ पे सी। यहाँ पे हमने ए बी सी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पे भी हम पहले ए की वैल्यू देखेंगे कि क्या आएगी। यहाँ पे एट है और यहाँ पे थ्री है, तो हम ए की क्या वैल्यू पुट करें कि हमारे पास यहाँ पे थ्री आ जाए। अगर हम यहाँ पे जीरो पुट करेंगे तो यहाँ पे एट ही आएगा, मीन्स जीरो तो रिजेक्ट है। वन पुट करेंगे तो नाइन आ जाएगा, टू पुट करेंगे टेन आएगा, थ्री पुट करेंगे इलेवन, फोर पुट करेंगे ट्वेल्व। It means अगर हम यहाँ पे फाइव पुट करते हैं, ए की वैल्यू फाइव लेते हैं, तो एट प्लस फाइव क्या आ जाएगा थर्टीन।
तो यहाँ पे हम लिखेंगे फाइव, यहाँ पे आ जाएगा eight, eight plus five is thirteen, one carry. यहाँ पे हमें नाइन दिया हुआ है, nine plus four thirteen, thirteen plus one fourteen, यहाँ पे आ जाएगा फोर्टीन। मीन्स ए की वैल्यू आ गई हमारे पास फाइव, बी की वैल्यू आ गई फोर एंड सी की वैल्यू आ गई वन। नेक्स्ट है हमारे पास इसका थर्ड क्वेश्चन। थर्ड है हमारे पास वन ए, मल्टीप्लाई का साइन है यहाँ पे ए ए। यहाँ पे हमें, हमने क्या करना है, ए की वैल्यू निकालनी है। यहाँ पे हम वो नंबर लेंगे कि दोनों को मल्टीप्लाई करके हमारे पास वही नंबर आए। जैसे अगर हम वन को वन के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो वन आएगा। अगर हम ए की जगह पे वन पुट करते हैं तो वन वन जा वन, लेकिन आगे नहीं हमारे पास आएगा। देखो वन यहाँ पे आ जाएगा वन वन वन। हमें क्या चाहिए यहाँ पे नाइन, इट मीन्स हम वन पुट नहीं करेंगे। अगर हम टू पुट करते हैं तो टू टू जा क्या होता है फोर, लेकिन हमें वही नंबर चाहिए। थ्री थ्री जा क्या होता है नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन, वो भी सिक्स आ रहा है। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अगर हम यहाँ पे फाइव पुट करें तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास, फाइव फाइव जा twenty five, two carry, five plus two seven, लेकिन हमें क्या चाहिए यहाँ पे नाइन, इट मीन्स फाइव भी यहाँ पे नहीं आएगा। उसके बाद सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, हम सिक्स पुट करके देखते हैं। अगर हम सिक्स लेते हैं, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थ्री आ जाएगा हमारे पास कैरी, सिक्स वन जा six, six plus three is nine, तो यहाँ पे हमारे पास नाइन आ गया, इट मीन्स ये वाला सही है। तो ए की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास सिक्स। नेक्स्ट है हमारे पास इसका फोर्थ क्वेश्चन। यहाँ पे A B plus three seven, answer है हमारे पास सिक्स ए। तो यूनिट प्लेस में हमारे पास टू नंबर मिसिंग है और यहाँ पे हमारे पास है ए, यहाँ पे भी ए है और यहाँ पे भी ए है। तो हम पहले टेंस प्लेस से आंसर निकालेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारे पास वन नंबर मिसिंग है। तो थ्री में हम क्या ऐड करें कि हमारे पास क्या आ जाए, सिक्स आ जाए। तो थ्री में अगर हम थ्री ऐड करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा सिक्स। तो हम पहले इसकी ए की वैल्यू थ्री लेकर देख लेते हैं। थ्री प्लस थ्री, यहाँ पे क्या है हमारे पास सिक्स। नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ पे बी, यहाँ पे सेवन, तो ए की वैल्यू क्या पुट की है हमने थ्री। तो अब बी की वैल्यू निकालनी है, तो सेवन में हम क्या ऐड करें कि हमारे पास थ्री आ जाए। एक बात का ध्यान रखना है कि हमने यहाँ पे कैरी नहीं ली। तो अगर हम सेवन में सिक्स ऐड करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, थर्टीन आएगा, लेकिन यहाँ पे क्या आएगा, वन कैरी आएगा, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, सेवन। इट मीन्स जो हमने ए की वैल्यू ली है वो क्या है, गलत है। तो अगर हम हमारे पास यहाँ पे एक कैरी भी होगा तो यहाँ पे सिक्स कैसे बनेगा, थ्री फोर, फोर में हम क्या ऐड करें कि सिक्स आ जाए, टू। मीन्स ए की अगर वैल्यू हम टू लें, यहाँ पे हम ले लेंगे टू बी थ्री सेवन, यहाँ पे आ गया हमारे पास सिक्स और यहाँ पे क्या है हमारे पास टू। तो बी की क्या वैल्यू आएगी, सेवन में हम क्या ऐड करें कि हमारे पास यहाँ पे टू आ जाए, तो वन हमारे पास यहाँ पे कैरी भी है। तो सेवन में अगर हम फाइव ऐड करें, सेवन प्लस फाइव कितना होता है, ट्वेल्व, तो बी की वैल्यू क्या ले लेंगे हम, फाइव। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास टू फाइव थ्री सेवन। इसको अगर हम ऐड करते हैं, seven plus five twelve, one carry, three plus two five, five plus one is six. तो ए की वैल्यू आ गई हमारे पास टू एंड बी की वैल्यू आ गई हमारे पास five. This is our answer. Next है हमारे पास इसका फिफ्थ क्वेश्चन। ये मल्टीप्लाई का क्वेश्चन है। A B multiply by three, answer आ रहा है हमारे पास बी ए सी। मीन्स यहाँ पे हम थ्री को ऐसे नंबर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे कि आंसर हमारे पास वही आए। जैसे अगर हम बी की वैल्यू जीरो पुट करें तो थ्री जीरो का क्या आ जाएगा, जीरो। मीन्स हम बी की वैल्यू जीरो ले सकते हैं। यहाँ पे आ जाएगा जीरो, यहाँ पे हमारे पास थ्री, थ्री जीरो जा जीरो, बी की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास जीरो। तो हमने अब वैल्यू निकालनी है ए की। थ्री को हम किसके साथ मल्टीप्लाई करें कि यहाँ पे हमारे पास टू डिजिट में आंसर आएगा, यहाँ पे ए ही आएगा और यहाँ पे एक नंबर और आएगा। अगर हम यहाँ पे ए की वैल्यू सेम लेते हैं, जीरो लेते हैं, तो थ्री जीरो जा जीरो आ जाएगा यहाँ पे भी, लेकिन फिर सी की वैल्यू नहीं आ रही। अगर हम यहाँ पे वन लेते हैं, थ्री वन जा थ्री, तो भी हमारे पास वन डिजिट में आंसर आ रहा है। नेक्स्ट अगर हम टू पुट करते हैं, थ्री टू जा सिक्स, वो भी वन डिजिट में है। थ्री थ्री जा नाइन, वो भी वन डिजिट में है। थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो यहाँ पे टू आएगा और यहाँ पे वन आएगा, लेकिन यहाँ पे हमारे पास सेम नंबर आना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे फाइव लेते हैं, ए की वैल्यू अगर हम फाइव लें, थ्री जीरो जा जीरो, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो यहाँ पे भी फाइव है और यहाँ पे भी फाइव है। स्टेटमेंट में वही था कि यहाँ पे अगर जो हम नंबर ले रहे हैं वही नंबर यहाँ पे आना चाहिए, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन। तो ए की वैल्यू आ गई हमारे पास, ए की वैल्यू आ गई हमारे पास फाइव, बी की वैल्यू आ गई जीरो और सी की वैल्यू वन। आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thanks for watching.